हेलो प्यारी बच्चों कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे बच्चों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षातीन की वॉक्षीट नंबर 134A जो की 16 दिसंबर 2021 की वॉक्षीट है और आज का विशे है हिंदी और आज हम समझेंगे इस वॉक्ष की टीचर का नाम लिखेंगे और क्लास 3 के सामने आप अपना सेक्षिन A, B या फिर C जो भी सेक्षिन है वो लिखेंगे ठीक है चलिए इस वॉक्षीट को हम शुरू करते हैं नमस्ते प्यारे बच्चों आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्त और खुश होंगे बच्चों हमने पाठ जब मुझे सापने काटा में पढ़ा था कि बालक को बर ने काट लिया था जिसकी वज़े से उसकी उंगली में सूजन आ गई थी और बहुत दर्ध भी हो रहा था सोचिए यदि अगले दिन उसे स्कूल जाना होता तो क्या वह जा पाता नहीं न इस थिती में वह अपने विद्याले के प्रधाना चारे जी को अवकाश यानि की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखता तो बच्चों अगर आपको भी कोई problem होती है अगर आप स्कूल नहीं जा पा रहे होते हैं तो आपको भी अपने प्रधाना चारे यानि प्रिंस्पल को एक छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखना होता है तो चलिए देखते हैं कि अव्काश के लिए प्रार्थना पत्र किस प्रिकार लिखा जाता है प्रार्थना पत्र को English में हम Application बोलते हैं तो पत्र लिखते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए वो कौन कौन सी बाते हैं पहला पत्र की भाषा सरल होनी चाहिए और पत्र छोटा लिखा होना चाहिए बहुत बड़ा नहीं लिखते हैं उसके बाद है कि पत्र में संबोधन, अभिवादन, विशेवस्तु, समापन, उचिस्थान पर लिखा होना चाहिए मतलब कि पत्र का एक फॉर्मेट होता है और उस फॉर्मेट को ही अपना कर हमें पत्र को लिखना चाहिए और पत्र में दिनांक यानि की डेट और पत्र पाने वाले का पता अवश्य लिखा होना चाहिए यानि हम किस डेट को पत्र लिख रहे हैं और किसको पत्र भेज रहे हैं उसका पता जरूर होना चाहिए तो बच प्रार्थना पत्र लिखने का अभ्यास हम सभी को करना चाहिए? तो आईए अब अपने स्कूल का नाम, अपना नाम, कक्षा, वर्ग, अनुक्रमक्व दिनांक लिखकर इस प्रार्थना पत्र को पूरा करते हैं. तो देखो, सबसे पहले आपको करना क्या होता है? सबसे पहले आप लिखते हैं सेवा में प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्या जी फिर आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, आपके स्कूल का जो भी नाम है वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है? स्कूल का नाम और पता उसके बाद आप लिखेंगे विशे विशे क्या है? बिमारी के कारण अवकाश हे तू इसका मतलब कि आप बिमार हैं इसलिए आप अवकाश यानि की छुट्टी चाहते हैं अब इसके आगे आप लिखेंगे श्रीमान जी या फिर श्रीमती जी सविने निवेदिन या है कि कल रात से मुझे बुखार है मुझे डॉक्टर ने दो दिन तक आराम करने की सलाह दी है इसलिए मैं स्कूल नहीं आ सकता या सकती अगर आप लड़का हैं तो आप सकता लिखेंगे और अगर आप लड़की हैं तो आप सकती लिखेंगे मुझे दिनांक डैश से दिनांक डैश तक अरथात दो दिन का अवकाश प्रदान करें आपकी अतिक रिपा होगी तो यहाँ पे हमें लिखना होता है डेट जिस देट से हम चाहते हैं कि हमें छुटी मिल जाए ठीक है अब मानलो हम चाहते हैं कि हमें 17 दिसंबर 2021 से लेकर तो आप इसको यहाँ पे लिखेंगे 18 दिसंबर 2021 तक को छुटी चाहिए आपको तो जिस date से आपको चुटी शुरू करनी है वो यहाँ लिखेंगे और जिस date तक आपको चुटी चाहिए उसको आप यहाँ पे लिखेंगे ठीक है उसके बाद आप लिखेंगे धन्यवाद आपका आग्याकारी शिश्य अगर आप लड़का है तो और अगर आप लड़की हैं तो आप लिखेंगे आपकी आग्या कारणी शिश्या फिर आप अपना नाम लिखेंगे फिर आप अपनी class और उसका section लिखेंगे और roll number लिखेंगे जैसे कि आप मान लेते हैं आपका नाम है राहुल तो आप यहाँ पे लिखेंगे राहुल उसके बाद आप अपनी कक्षा यानि की third लिखेंगे उसके बाद section लिखेंगे मान लेते हैं A है आपका section और फिर उसके बाद आप अपना roll number लिखेंगे जैसे मान लेते हैं आपका roll number है 14 ठीक है और फिर आप date लिखेंगे जिस date को आप ये application लिख रहे हैं ठीक है अब इसके बाद देखो दूसरे प्रश्ण में हमें का कह रखा है बच्चो आपने प्रश्ण एक में भीमारी की कारण अवकाश हे तू प्रार्थना पत्र लिखना सीखा चलिए अब चाचा जी की शादी में जाने के लिए चार दिन के अवकाश हे तू प्रधाना चारे या प्रधाना चारे जी को प्रार्थना पत्र अपनी कौपी में लिखिए तो बच्चो अब आपको क्या करना है चार दिन की छुट्टी मांगनी है और अब विशय क्या हो जाएगा चाचा जी की शादी में जाने के लिए चार दिन के लिए अवकाश ठीक है तो चलिए एक बार इसको हम लिख लेते हैं तो बच्चो आप इस तरीके से कुछ पत्र लिख सकते हैं जैसे की सेवा में प्रधाना चारे या प्रधाना चार्या जी फिर आप यहां पे अपने स्कूल का नाम और पता लिखेंगे फिर विशय लिखेंगे चाचा जी की शादी में अपने गाउं जाना है कृप्या मुझे चार दिन अर्थात 17 दिसंबर 2021 से 21 दिसंबर 2021 तक का अवकाश प्रदान करें धन्यवाद आपका आग्याकारी शिश्य या फिर आपकी आग्याकारनी शिश्या फिर यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे फिर क्लास और रोल नंबर और फिर डेट जिस डेट को आप ये लेटर लिख रहे हैं ठेके बच्चों तो इस तरीके से आप ये लेटर लिखेंगे चलिए आगे देखते हैं अब आपके पेरेंस के लिए सुझाव है कि बच्चों को बताईए कि आज संदेश भेजने के लिए बहुत से साधन जैसे कि फोन, इंटरनेट, आदी होने के बाद भी हमारे जीवन में पत्र वैवहार बहुत आवश्यक वा महत्वपूर्ण है जैसे कि जन्म दिन या शादी, समाहरों के लिए निमंतरन पत्र, प्राटना पत्र वा नौकरी के लिए आवेदन पत्र तो बच्चों, आपको कारेपत्री का मज़ेदार लगी ना, अब बताईए कि आज आज आपने क्या नया सीखा तो बच्चों ये थी आज की हमारी हिंदी की और बच्चों अगर आपके वीडियो पसंद आई है तो उसको जरूर लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू